जय गुरुदेव, जय माँ। आप सब लोगों के हृदय में बैठी माँ ललिता त्रिपुर सुंदरी को मैं प्रणाम करती हूँ। देवी के खड्गमाला स्तोत्र, इसका हम लोग श्रवण कर रहे हैं और मैं इसका विवेचन कर रही हूँ। मैं अपने गुरुजनों से प्रार्थना करती हूँ कि जो सही भाव है वो आप लोगों तक मैं पहुँचा सकूँ। भगवान शिव से, माँ ललिता अंबिका से प्रार्थना करती हूँ कि वो भाव जो मैं देना चाह रही हूँ, जो समझाना चाह रही हूँ, आप लोगों को समझ में आए। खड्गमाला मंत्र मैंने पिछली बार कहा, खड्ग का अर्थ होता है, एक तो होता है तलवार और दूसरा कैसा तलवार, ज्ञान रूपी तलवार जो आपको ज्ञान दे दे। और एक तलवार का अर्थ होता है जो आपको सभी बंधनों से मुक्त कर दे, बंधन को काट दे। क्या बंधन है? जन्म मृत्यु का ये चक्कर, अविद्या की गांठें, अज्ञान की गांठें जो हमको फंसाए रखती हैं, मोहपाश के बंधन, हमारी स्थिति, हमारी प्रॉब्लम्स सब हमको फंसाए रखते हैं। तो तो ये खड्गमाला क्या है? ये वो माला है जिसमें इतनी सिद्धियां, इतनी शक्तियां हैं जो एक साथ आपके ये सारे प्रॉब्लम्स को काट दे। इसको कहा गया खड्गमाला मंत्र। तो इस माला मंत्र में श्री यंत्र के नव आवरण के जितने देवी देवता हैं उनका नाम लिया गया है। पिछली बार मैंने आप लोगों को ध्यान मंत्र का सरल तरीका बताया, किसी पुस्तक में है, किसी में नहीं है, फिर भी आपको जो ध्यान आता हो आप वो कर लीजिए। और सबसे सरल वाला ध्यान मंत्र है सिंधूरारुण विक्राम त्रिनयनाम माणिक्य मौली स्फुरत तारानायक शेखराम स्मितमुखीम आपीन वक्षोरुहाम पाणिभ्य मलिपूर्ण रत्न चषकम रक्तोत्पलं बिभ्रतिं सौम्यां रत्न घटस्थ रक्त चरण ध्यायेत पराम अंबिकाम। माँ का ध्यान कीजिए, माँ बिल्कुल लाल लाल हैं, लाल रंग की आभा निकल रही है, लाल वस्त्रों में है, सुंदर सुंदर आभूषण पहन करके रखे हैं, मंद मंद मुस्कुरा रही है, नेत्रों से उनके करुणा झलक रही है और सबको कृपा आशीर्वाद दे रही है। हम उनके चरणों में नतमस्तक हैं। नतमस्तक होने मात्र से ज्ञान हमारे अंदर आ जा रहा है। तो ऐसा भाव रख करके माता के चरणों में नमस्कार कीजिए और उनको पंचोपचार पूजा जो हम करते हैं उसमें माँ को धूप चढ़ा रहे हैं, दीप अर्पित कर रहे हैं और गंध, पुष्प और नैवेद्य, ये सब कुछ हम माँ को अर्पित करते हैं। हम खड्गमाला पढ़ेंगे, जितनी संख्या में आपको पढ़ना है पढ़ सकते हो। रोज पढ़ोगे पांच मिनट लगेगा, एक बार याद हो गया तो फिर तो दो तीन मिनट में हो जाता है। दस बार पढ़िए, ग्यारह बार पढ़िए, जितनी बार आपको पढ़ना है पढ़िए। दीक्षा लेनी है नहीं लेनी है पहले वीडियो में बता दिया था, फिर से बता देती हूँ, बिना दीक्षा के भी इस मंत्र को कर सकते हैं। दीक्षा की जरूरत कहाँ पड़ती है?
समझने के लिए उसके डीपर बातों को। पिछले वाले वीडियो में नित्याय क्या है वो बताई, वहां गुरु की जरूरत पड़ती है। आपको इच्छा पूर्ति के लिए खड्गमाला करनी है और इतना ज्ञान नहीं चाहिए, कोई बात नहीं, वहां आपको गुरु की जरूरत नहीं है। आप देवी में श्रद्धा रखिए, भगवान शिव में श्रद्धा रखिए और खड्गमाला कीजिए। आज हम लोग प्रथम आवरण के देवता जो खड्गमाला में दिए गए हैं उनका स्मरण करने वाले हैं। खड्गमाला की पी डी एफ डिस्क्रिप्शन में है इस वीडियो के, आप वहां से जाकर के देख सकते हैं। पिछली बार हमने नित्याओं को पढ़ा और गुरुजनों का नाम लिया और रामानंदमयी वहां पर रोका था। अब उसके आगे प्रथम आवरण के जो देवता हैं उनको पढ़ रहे हैं। अणिमा सिद्धे, लघिमा सिद्धे, महिमा सिद्धे, ईशित्व सिद्धे, वसित्व सिद्धे, प्रकाम्य सिद्धे, भुक्ति सिद्धि, इच्छा सिद्धि, प्राप्ति सिद्धि, सर्वकाम सिद्धि, ब्राह्मी माहेश्वरी कौमारी वैष्णवी वाराही माहेंद्री चामुंडे महालक्ष्मी, सर्वसंक्षोभणी सर्वविद्रावणी सर्वाकर्षिणी सर्वशंकरी सर्वोन्मादिनी सर्वमहांकुशे सर्वखेचरी सर्वबीजे सर्वयोने सर्वत्रिखंडे त्रैलोक्यमोहन चक्र स्वामिनी प्रकट योगिनी। ये है प्रथम आवरण के देवता। आवरण समझ में आना चाहिए। नौ आवरण समझने के लिए पहले ना आपको एक कहानी सुननी पड़ेगी। कहानी नहीं है, ये कलयुग का उपनिषद है, स्मितोपनिषद। पहले आप सुनिए, क्योंकि आप ध्यान से सुनेंगे और जो जो नाम मैं लूंगी, आपको अगर नाम स्मरण हो गया तो आपको नव आवरण के नाम याद हो जाएंगे। मैं अपने बच्चों को, बच्चे मतलब मेरे स्टूडेंट्स को ऐसे ही सिखाती हूँ सब कुछ, खेल खेल में मेरे स्टूडेंट सब कुछ सीख जाते हैं। तो जिस तरीके से उन्होंने सीखा है उसी तरीके से आप भी सीख लीजिए। तो अब हम लोग पहले क्या करेंगे, कहानी सुनेंगे। कहानी नहीं है, स्मितोपनिषद, स्मिता जी की उपनिषद है ये। क्या है उपनिषद में, चलिए सुन लेते हैं। पहले संस्कृत में बोलते हैं तो थोड़ा भाव आता है ना, संस्कृत में बोलते हैं फिर हिंदी में बोलेंगे। एकदा कलयुगे श्री ब्रह्म विद्या संप्रदायात् दीक्षिता स्वामी दिव्य चेतनानंदस्य पुत्री श्री ललिता शरण स्मितांबा स्वशिष्यानुपदेशं कुर्वतीम् आसीत्। तदा स तदा एव तत्र स्त्री पुरुषयुगलम् आगतं। स पुरुषः मोहनं मन्त्रम् इच्छति स्म, महिला आशा पूरयितुं मन्त्रम् इच्छति स्म। लग रहा है ना उपनिषद सुना रही हूँ। <laughs> उपनिषद ही है।
स्मिता अम्बेन भो दीक्षितो नवनाम च दत्तवान तस्य पुरुषस्य नाम त्रैलोक्यमोहनः, महिलाया नाम सर्वाशा पूर पूरक आसीत। अब आप बोल रहे होंगे माँ आप क्या कब से बोल रही हैं, हम तो खड्गमाला सुनने आए थे आए थे आप केवल उपनिषद सुना रही हैं। हाँ भैया, ये कलयुग की उपनिषद है। इसमें यही कहा गया कि एक बार कलयुग में श्री ब्रह्म विद्या संप्रदाय ब्रह्म श्री ब्रह्म विद्या संप्रदाय उस परंपरा में स्वामी दिव्य चेतनानंद की पुत्री ललिता शरण स्मितांबा अपने शिष्यों को उपदेश दे रही थी। उस उपदेश देते समय वहां पर एक युगल आया, एक पुरुष था, एक स्त्री थी। दोनों आए, माँ के सामने बैठे। माँ ने उनको देखा, माँ ने पूछा क्या हुआ बच्चों? बोले माँ वैसे तो हमारी बुद्धि बहुत अच्छी है, लेकिन हम जहां भी चलाते हैं हमें कुछ सक्सेस मिलता नहीं है। हम हमेशा ही ऐसे लगता है हमारी कोई बात सुनता नहीं है, हम जो भी इच्छा करते हैं हमारी इच्छा पूरी नहीं होती है, तो कृपा करके आप हमें बताइए कोई सरल तरीका कैसे इच्छा पूरी होगी। माँ ने कहा, स्मितांबा ने कहा कोई बात नहीं, तुमको मैं मंत्र देती हूँ और तुमको मैं शक्तियां देती हूँ। गुरु के पास आए हो तो मंत्र और शक्ति दोनों ले जाओ, ये करने से तुम्हारा कल्याण होगा और तुम्हारे मन की सारी इच्छाएं पूरी हो जाएंगी। तुम लोगों को दीक्षा के बाद नाम देती हूँ। फिर माँ ने, स्मितांबा ने उनका नाम रखा। एक का नाम था, नाम याद रखना आप लोग, त्रैलोक्यमोहन। क्या नाम था? त्रैलोक्यमोहन। स्त्री का क्या नाम रखा दीक्षा के बाद? सर्वाशा पूरक। ठीक, क्या नाम है? त्रैलोक्यमोहन और सर्वाशा पूरक। स्मितांबा माँ ने त्रैलोक्यमोहन को अट्ठाईस शक्तियां दी और सर्वाशा पूरक को सोलह शक्तियां दी। याद रहेगा ना? त्रैलोक्यमोहन, सर्वाशा पूरक। और उनको दो मंत्र दिए। पहले को मंत्र दिया त्रैलोक्यमोहन को, एक मंत्र और एक मुद्रा। कहा बेटा ऐसे जाके करना वत्स, द्राम। और सर्वाशा पूरक को कहा बेटा ऐसे करना, तुम तुम दो उंगली उठा लेना, द्रीम द्राम द्रीम, दो उंगली उठी है ना, ठीक है। अभी मैंने आप लोगों को मुद्रा और मंत्र बता दिया है, बस अभी के लिए याद रखना, ठीक। ये दोनों बड़े खुश हुए, खुश होकर के गए, खूब उन्होंने जाप किया। जाप करके और अट्ठाईस शक्तियां उनके हाथ लगी थी, गुरु का आशीर्वाद तो प्राप्त था, तो सारी शक्तियां तो देंगी, फलित होंगी। तो गुरु के आशीर्वाद गुरु की शक्ति, अपनी भक्ति, ये दोनों साथ चली तो त्रैलोक्यमोहन के पास सारी शक्तियां सारी शक्तियां उजागर हो गई और वो उसको वो सबको मोहित करता गया, त्रैलोक्य को मोहित करता गया, बड़ा शक्तिशाली हो गया। सर्वाशा पूरक की भी यही हाल थी। गुरु की शक्ति, अपनी भक्ति, ये सोलह की सोलह सिद्धियां उनको उसके साथ थी और सर्वाशा की सारी इच्छाएं पूरी हो गई। लेकिन बहुत समय बीत गया। फिर ये दोनों एक दिन फिर आए। स्मिता अम्बा अपने ध्यान में थी, आए, माँ, गुरु माँ, बोली क्या हुआ, क्यों आ गए वापस, आनंद में तो हो ना? अरे माँ सब कुछ मिल गया, सबको मोह रहे हैं, सब कुछ हमारे जैसे हो रहा है, लेकिन माँ हमें ऐसा लगता है कि आनंद नहीं मिल रहा है, आनंद नहीं मिल रहा है। क्यों बेटा? पता नहीं माँ, यही तो हम आपसे पूछ रहे हैं। फिर से संस्कृत में बोल देती हूँ। स अवदत् यत् यत् वयं त्रिलोकस्य सुखं प्राप्तवन्तः परन्तु आनन्दं प्राप्तुं न स्मर समर्था स्मः। अम्बा कृपया समाधानं वदतु। हे माँ, कुछ समाधान दीजिए, सब कुछ मिल गया, सारी इच्छाएं पूरी हो रही हैं, त्रैलोक को हम जीत रहे हैं, लेकिन माँ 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 हमें आनंद नहीं मिल रहा, तो कैसे मिलेगा? स्मिता अम्बा अवदत बालाः त्रिपुरा मातुः चरणकमलेषु शरणं कृत्वा सुखं प्राप्नुथ। बच्चों, तुम्हें यदि आनंद की चाह है, आनंद की इच्छा है, तब तो तुम्हें माँ ललिता के शरण जाना पड़ेगा, उनके लोक जाना पड़ेगा। त्रैलोक्यमोहन और सर्वाशा पूरक दोनों सुन रहे हैं, माँ ललिता अम्बिका के यहाँ, हे गुरु माँ, हे स्मिताम्बा, कैसे जाएंगे? स्मिताम्बा ने कहा, मैं तुम्हें एक मंत्र देती हूँ और उसके साथ मुद्रा देती हूँ। ये मंत्र और मुद्रा के प्रभाव से तुम उस चक्र में पहुंच जाओगे जिसके खुलते ही तुम्हें आगे का रास्ता प्रशस्त हो जाएगा। क्या मंत्र, क्या मुद्रा? तो माँ ने कहा, आप लोगों को द्राम याद है ना? द्राम, ठीक है, द्रीम, ठीक। अब संक्षोभण मंत्र, क्लीम, तीन मंत्र याद हो गया। द्राम, एक उंगली, दो उंगली, द्रीम, और इस उंगली को मोड़ दिया, क्लीम। माँ ने कहा, बच्चों अब जाओ, इस मंत्र को करो इस मुद्रा के साथ और देखना तुम उस चक्र में चले जाना, सर्व संक्षोभण चक्र, वहां वो चक्र खुलेगा, उस चक्र के आसपास अष्ट शक्तियां हैं, वो शक्तियां तुम्हारे साथ होंगी और फिर वो चक्र के खुलते ही वहां अंदर तुमको दो लोग मिलेंगे। नाम याद रखना, सौभाग्य और सर्वार्थ। क्या नाम? सौभाग्य, सर्वार्थ। वो दो तुम्हें आगे का रास्ता प्रशस्त कर देंगे। धन्यवाद माँ। अब दोनों निकल पड़े, त्रैलोक्यमोहन और सर्वाशापूरक। त्रैलोक्यमोहन सर्वाशापूरक जा रहे हैं, मन मन ही मन क्लीम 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 गा रहे हैं। गाते गाते पहुंच गए उस चक्र के पास। कौन से चक्र के पास? संक्षोभण चक्र। और वहां खड़े रह करके मुद्रा दिखाया है क्लीम। जैसे ही मुद्रा दिखाया, गुरु की शक्ति अपनी भक्ति, वो सर संक्षोभण चक्र का दरवाजा खुला। और जैसे ही खुला, ये लोग अंदर अंदर जाकर के देखते हैं तो आ इतना सुंदर, सब कुछ स्वर्णिम, सब कुछ सोने का बना हुआ है। एक से एक सुंदर महल, एक से एक सुंदर औरतें, एक से एक सुंदर गंधर्व वहां पर घूम रहे हैं और देवता वहां घूम रहे हैं, देवियां घूम रही हैं। आहा, पक्षी इतने सुनहरे, पक्षी इतने सुंदर, इतने सारे रंग। तो सोचा हम कहाँ गए? और माँ ने तो बोला था यहाँ पर कोई दो लोग मिलेंगे, कहाँ मिलेंगे, कौन मिलेंगे? अरे आशापूरक तुम्हें याद है किसके बारे में कहा था? आशापूरक बोली हाँ, उन्होंने बोला था दो लोग मिलेंगे, सौभाग्य और सर्वार्थ। चलो ढूंढते हैं कहाँ पर है। अंदर गए, एक देवी वहां से गुजर रही थी, उसको पूछा आपको सौभाग्य पता है कहाँ पर है? कहा हाँ हाँ सौभाग्य जी वहां पर है, वो देवी वहां पर, आप वहां जाइए, वो चक्र दिख रहा है उनका है वो सर, सौभाग्यदायक चक्र वहां दिख रहा है, वहां पर सौभाग्य मिलेंगे। अच्छा, अर्थ जी कहाँ मिलेंगे? सर्वार्थ जी, वो सर्वार्थ जी का उन्हीं के पास में चक्र है, आप चलिए जाइए वहां पर, देखिए आपको मिल जाएंगे वहां पर। अच्छा, अब ये दोनों त्रैलोक्यमोहन और सर्व सर्वाशा पूरक गए, कहाँ गए? सौभाग्य और सर्वार्थ के पास। सौभाग्य ने पहले देखा, आइए आइए आइए, मणिद्वीप में आपका स्वागत है। बड़े खुश हो गए, हम मणिद्वीप में आ गए। हाँ, आपको जो चाहिए यहाँ पर, आप सब कुछ आपके लिए है। आपने धरती पर खूब तपस्या करी, खूब मंत्र जपे हैं, खूब खड्गमाला किया, ललिता सहस्त्रनाम किया, त्रिशती करी, गुरु की गुरु के बताए रास्ते पर चले हैं, तो आपका बिल्कुल स्वागत है। सब प्रकार का सौभाग्य इस समय उदय हो गया है और आपको जो चाहिए आप यहाँ पर ले सकते हैं। उन्होंने कहा माँ, हमको हमारी गुरु माँ ने कहा है कि ललिता चरण ललिता जी के शरण जाना है, वहीं पर आनंद की प्राप्ति होगी। अच्छा, वो तो आज नहीं, आज तो तुम यहीं पर रुक लो, इस जगह को देखो, घूमो फिरो, कल सुबह तुम निकल जाना।
बोले ठीक है। अब त्रैलोक्यमोहन और आशापूरक घूम रहे हैं, देख रहे हैं, इतना सुंदर। जैसे ही सवेरा हुआ, वो एक रात उनके लिए एक रात नहीं थी, वो कल्पों के जैसे थी। कई दिनों पर वहां पर उन्होंने खूब आनंद लिया उस जगह का जहाँ बैठे थे। सवेरा हुआ, उनके पास एक बड़ा सुंदर युवक आके खड़ा हुआ, एकदम गोरा चिट्टा, ऐसे लग रहा था कोई देवता हो। आकर के खड़ा हुआ, कहा त्रैलोक्यमोहन जी, आशापूरक जी, आपको नमस्कार है। सौभाग्य दीदी ने कहा आपको ले चलना है माँ ललिता के यहाँ, तो आपके लिए विमान आया है, विमान में बैठिए, मेरा नाम सर्वार्थ है। ये दोनों तो चौंक गए, विमान आया है, चलिए बैठते हैं। बैठे विमान में। विमान में सुंदर सुंदर दस सिद्धियां थी, सारी सिद्धियां सेवा में लगी इनके। और ऐसा राजसी सेवा, ऐसा राजसी सेवा इन्होंने कहीं देखा ही नहीं था। और सेवा होते होते फिर विमान उड़ा। अब जब विमान उड़ा, विमान नीचे से सुनहरा था लेकिन ऊपर से कांच लगा था। देखते हुए जा रहे नीचे, नीचे देखते हैं और सर्वार्थ उनको गाइड जैसे बता रहे हैं, देखो वो नीचे देखो, वहां पर दिख रहा है वो है ना, वो कांसे का जो धरती दिख रही है और उसमें तांबे के महल दिख रहे हैं, और उसमें तुम थोड़ा और आगे देखो पंचावरण का एक महल दिखाई दे रहा है, दिख रहा है, हाँ वो महाकाली और महाकाल वहां रहते हैं। वो अपने सा, अपने सारे अष्ट सखियों अष्ट सहचरियों के साथ शक्तियां वहां पर हैं सारी की सारी। अभी लोग दोनों देख रहे हैं, हाँ। फिर थोड़े वहां आगे गए, आगे देखे, अरे इतने सारे करोड़ों करोड़ों बटुक वो देवी की अर्चना कर रहे हैं। बोले हाँ वो सारे बटुक हैं, धरती पर उन्होंने खूब भैरव की पूजा करी थी, अब वो यहाँ बटुक जैसे हैं। फिर थोड़ा आगे गए, आगे गए तो देख रहे हैं इतने सुंदर रास्ते हैं, खूब ढेर सारे कदम के वृक्ष हैं, कदम के वन हैं, और वहां पर खूब हंस हंसनियों का जोड़ा है, खूब ढेर सारे सरोवर हैं, ढेर सारी नदियां हैं। और ऊपर और उन्होंने हवाई जहाज को ऊपर लिया, अपने विमान को जैसे ही ऊपर लिया देख रहे हैं समुंदर है, समुंदर के अंदर ये पूरा पूरा द्वीप है। आहा, उस द्वीप के अंदर वो ले गए उनको। फिर वहां देख रहे हैं एक और सुंदर सुनहरे सुनहरी कलर की जमीन है, उस सुनहरे जमीन के वहां पर सुंदर से महल है, उसमें एक महल है जो नौका के जैसा दिखाई दे रहा है। तो सौभाग्य ने पूछा ये क्या है, ये किसका महल है? ये कुरुकुल्ला का, तारा माँ का महल है। ये वो नौका जैसे है क्योंकि वो सबको तारती है ना, इसीलिए वो नौका जैसे, उस नौका में सबको बिठाती है और सबको तार देती है। तब वो यहाँ आ जाते हैं, अच्छा ये हमने तो पढ़ा था, हाँ माँ बता रही थी गुरु माँ। तो तारा माँ का उन्होंने देखा महल नौका के जैसे। फिर और आगे गए तो और आगे देख रहे हैं सारे सिद्ध मुनि हैं, सीधे बहुत सारे सिद्ध मुनि बैठे हैं। और फिर विमान आया सीधा उस सिद्ध मुनि की जगह।
ये लोग तो देखते रह गए, इतने सारे सिद्धेश्वर। हाँ चलिए आपको आपके गुरु माँ के पास ले आ जाए। वहां जा रहे हैं तो सिद्धाश्रम के सारे गुरु हैं, सब कोई हैं। फिर ये दोनों बच्चे बेचारे आ गए गुरु माँ के पास, गुरु माँ भी वहां बैठी है, स्मिताम्बा। दोनों पहचान गए। गुरु माँ बोली कैसा लग रहा है? बोले माँ बहुत अच्छा लग रहा है, हमने तो सोचा ही नहीं था मणिद्वीप ऐसा होगा। हाँ बच्चे, आनंद की प्राप्ति अब हो जाएगी। जाने के पहले गुरु माँ से सर्टिफाइड होना पड़ता है, तो एक काम करो सर्वार्थ, ये दोनों संप्रदाय में कुलोत्तीर्ण है, इसलिए ये लोग जा सकते हैं। इनको दंडनाथा के पास दर्शन करा देना, मंत्रिणी के पास दर्शन करा देना, फिर ये लोग आगे जा सकते हैं। गुरु का आशीर्वाद मिला और फिर से विमान में बैठे। लेकिन बैठने के पहले दो काम करना था उनको। क्या? एक रक्षा कवच लेना था और एक दवा लेनी थी जो सारे रोगों को हर दे, क्योंकि अभी तक भी थोड़ा बहुत भोग दिखाई दे रहा था उन लोगों को, तो इनके अब ललिता माँ के पास जाना है ना, तो कोई भोग नहीं होना चाहिए और इनको कोई कुछ अब कहीं इनका मन न भटके, इसलिए इनको सुरक्षा कवच डालना है। तो दो लोगों के पास गए, मैडम रक्षा और डॉक्टर रोघर। याद रहेगा ना नाम, मैडम रक्षा और डॉक्टर रोघर। मैडम रक्षा, इनकी रक्षा करो। मैडम रक्षा एक रक्षा लेके आई, हाथ में बांध दी। डॉक्टर रोघर, इनका रोग हरो। तो उन्होंने दो गोलियां लाई, इतनी अच्छी अच्छी गोलियां, एक गोली इसको दी, एक गोली इसको दी। गोली खाते ही इनको इतना आनंद आया, छोट जो भी कुछ मलिनता होगी वो भी नष्ट हो गई, कुछ था ही नहीं अब, क्योंकि अभी देख करके आया था ना इतना वैभव। अब फिर ये लोग बैठे विमान में और विमान सीधे उड़ा, ऊंचाई से उड़ा, जितने ऊंचे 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 जाते हुए जब जा रहा था तो दूर में देखता है, अरे एक सुनहरा चक्र है, उसमें दस दस घोड़े लगे हुए हैं और वो चक्र एक बिंदु के जैसे दिखाई दे रहा है। आ तो उन्होंने पूछा अर्थ को, हम लोग वहां जा रहे हैं क्या? बोले हाँ, वो ललिता माँ का वही स्थान है, तुम आनंद ढूंढ रहे थे ना, वहीं पर मिलेगा। फिर ये प्लेन गया, जाते एक स्टेशन पे आया, एक हेलीपैड जैसा जगह था, वहां ये प्लेन उतरा है। जैसे ही उतरा, वहां बहुत सारे लोग थे, देवियां, सबने इनका स्वागत किया, कहा आइए, इस हेलीपैड का नाम है सर्वसिद्धि प्रद चक्र, सर्वसिद्धि प्रद में आपका स्वागत है, चलिए अब आपको माँ ललिता के दर्शन कराते हैं। फिर सब लोग उनको लेकर के गए और वो दरवाजा बिल्कुल बिंदु जैसा था, वो खुला। वो जो बिंदु जैसा दरवाजा था, वो सर्वबिंदुमय चक्र, और सर्व वो बिंदु जैसे खुला, और अंदर जाकर के देखते हैं इतना आनंद से ये भर गए अंदर जाते ही कोर कोर उनका, पोर पोर में आनंद। और सबके दर्शन करते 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 देखा कि महल है चिंतामणियों का, और महल के अंदर जब गए तो एक सुंदर सा सिंहासन है, सिंहासन के ऊपर माँ ललिता बैठी हैं और साथ में सारे देवता हैं, उनका स्तवन कर रहे हैं। जब स्तवन हुआ तो त्रैलोक्य मोहन और आशा पूरक वहां गए और माँ ने दूर से देखा। माँ ने कहा दूर क्यों खड़े हो, मेरे पास आओ। और माँ ने उनको फिर गले लगाया है। ये सब कैसे हुआ? गुरु भक्ति से हुआ। तो गुरु की, गुरुदेव की जय, गुरु कृपा ही केवलम और माँ ललिता की जय। अब मैंने आपको एक कहानी सुनाई, स्मितोपनिषद। स्मितोपनिषद यहाँ समाप्त होता है, लेकिन इसमें जो कैरेक्टर्स बताए आप उनको याद करो। कौन कौन थे? गुरु तो थे ही, गुरु तो आप पहचान ही गए, स्मितांबा, ललिता शरण स्मितांबा। किसकी पुत्री है वो? दिव्य चेतनानंद। चलिए वहां तक तो ठीक है, लेकिन मेन जो जी बात आपको याद रखनी है, त्रैलोक्यमोहन, दो लोग थे ना, त्रैलोक्यमोहन और आशापूरक, ये हो गए पहले दो चक्रों के नाम। त्रैलोक्यमोहन चक्र, आशा सर्व आशापूरक चक्र। त्रैलोक्यमोहन और आशापूरक कहाँ गए? क्लीम मंत्र बोल करके संशोभन चक्र। तो त्रैलोक्यमोहन चक्र, सर्वाशापूरक चक्र, संशोभन चक्र। जैसे ही चक्र भेदा कौन मिले? सौभाग्य, सर्व सौभाग्यदायक चक्र। और कौन मिला? प्लेन में कौन ले गया? सर्वार्थ, सर्वार्थ साधक चक्र। याद आया? त्रैलोक्यमोहन, सर्वाशा, फिर संक्षोभण चक्र में गए, वहां पर सौभाग्य और सर्वार्थ मिले। फिर सर्वार्थ उनको लेके गया, कहाँ लेके गया? पहले तो गुरु का दर्शन कराया, लेकिन फिर प्लेन में बैठ करके रक्षा पहनवाया। कौन थे वो? मैडम रक्षा। उनका क्या नाम हुआ? सर्व रक्षा कर। और डॉक्टर ने उनको दवा दी। कौन डॉक्टर? डॉक्टर रोगहर। तो वो चक्र कौन सा हुआ? रोगहर। फिर कौन से हेलीपैड पे उतरे? सर्वसिद्धि। फिर जब अंदर गए चक्र में तो क्या? सर्व आनंद। इतने चक्र हो गए। त्रैलोक्यमोहन चक्र, सर्वाशा परिपूरक चक्र, सर्व संक्षोभण चक्र, सर्व सौभाग्यदायक चक्र, सर्वार्थ साधक चक्र, सर्वरक्षाकर चक्र, सर्वरोगहर चक्र, सर्वसिद्धिप्रद चक्र, सर्वानंदमय चक्र। ये चक्र आपको याद होने चाहिए। इतने चक्र याद है तो आपको sri vidya आती है, नहीं तो नहीं आती है। ठीक है। अब हम लोग केवल पहला वाला चक्र, त्रैलोक्यमोहन चक्र। ठीक, दो चक्र थे ना, त्रैलोक्यमोहन सर्वाशापूरक। तो आज केवल त्रैलोक्यमोहन चक्र की बात करेंगे। जब आप चक्र खोलते हो, श्री विद्या का जब देखते हो, तो श्री यंत्र में एक भूपुर दिखाई देगा, स्क्वायर होता है, वो स्क्वायर में चार दरवाजे होते हैं। तो भूपुर और भूपुर के अंदर आपको सर्कल दिखाई देगा, तीन सर्कल। तो आपके श्री यंत्र में ये भूपुर होना चाहिए और उसके अंदर तीन सर्कल होने चाहिए। भूपुर में तीन लाइनें होती हैं, तीन लाइन और चार दरवाजे, ठीक। तो वो चौकोर चार दरवाजों के साथ और तीन लाइन होनी चाहिए और सर्कल तीन, ये सबको मिला करके चौकोर को कहते हैं भूपुर और वो सर्कल को कहते हैं त्रैलोक्यमोहन। तो वहां से लेकर यहां तक का सब कुछ क्या है? त्रैलोक्यमोहन चक्र। वो जो चार दरवाजे हैं ना, वहां से पूर्व की तरफ से सारी सिद्धियां बैठी होती हैं। तो पहले वाली जो लाइन में जो सिद्धियां हैं उनका नाम दिया गया क्या क्या सिद्धि? अणिमा सिद्धि, लघिमा सिद्धि, महिमा सिद्धि, ईशित्व सिद्धि, वशित्व सिद्धि, प्रकाम्य सिद्धि, भुक्ति सिद्धि, इच्छा सिद्धि, प्राप्ति सिद्धि। तो भूपुर के पहले लाइन में पूर्व की तरफ से आप पूर्व की दिशा में ही जब आप चलते हो, ऊपर जाते हो, ऐसे उनका एक तरीका होता है, हर कॉर्नर पे, हर कॉर्नर पे वो देवी का नाम होता है। तो पहले वाले लाइन में अणिमा सिद्धि इत्यादि। तो ये सिद्धियां कौन है? अणिमा से छोटी छोटी जो आपकी इच्छा है। अब लोगों को लगता है ना अणिमा मतलब हम छोटे बन जाएंगे, फिर हम बड़े बन जाएंगे, फिर हम भारी हो जाएंगे, फिर हम पतले हो जाएंगे, दुबले हो जाएंगे। ऐसे नहीं समझना है इसको। होती है सिद्धियां आती हैं, लेकिन हमारे काम का क्या वो देखो आप पहले। छोटी से छोटी इच्छा तुम्हारी हो ना, वो भी पूरी हो जाएगी, वो अणिमा सिद्धि में आती है। और तो अणिमा, लघिमा, उससे भी थोड़ी बड़ी जो कुछ भी है, तो छोटी से छोटी से जो मन के अंदर है वो सिद्धियां, फिर जो तुम्हें दिखाई देती है वो सिद्धियां, अणिमा सिद्धि, लघिमा सिद्धि, महिमा सिद्धि, बड़े बड़े चीजों की भी सिद्धियां। सिद्धि का अर्थ होता है हमने कोई चीज चाहिए हमें मिल गई, एक सिद्धि का अर्थ ये होता है। तो अणिमा, और दूसरी सिद्धि भी है, लेकिन अभी हम अपने काम की बात कर रहे हैं। अणिमा सिद्धि, लघिमा सिद्धि, महिमा सिद्धि, ईशित्व सिद्धि, कि हमारे अंदर वो ताकत है कि हम किसी के ऊपर भी कंट्रोल कर सकें, अपनी सिचुएशंस के ऊपर कंट्रोल कर सकें, इसको कहते हैं ईशित्व सिद्धि। वशित्व सिद्धि, वशित्व सिद्धि यानी वशीकरण की सिद्धि। कहने का अर्थ है कि हम कुछ बोले तो लोग हमारी बात सुने। होता यह है कि हम बात करते हैं, लोग हमारी बात सुनते ही नहीं, हम अपना प्रभाव डाल नहीं पाते लोगों के ऊपर। वशित्व सिद्धि का अर्थ होता है कि हमने हम ऐसा प्रभाव डाल पाए पाए कि लोग हमारी बात सुने, तो उसको कहा गया वशित्व सिद्धि। प्रकाम्य सिद्धि, जो कुछ भी हमारी इच्छाएं हैं वो सब की सब पूरी हो जाए। और भुक्ति सिद्धि, जो भी हम भोग चाहते हैं वो सब हमको मिले। इच्छा सिद्धि, वही जो हमारी इच्छाएं हैं सब हमको मिले। प्राप्ति सिद्धि, हमें सब कुछ प्राप्त हो। ये सारी की सारी सिद्धियां हमको मिले। तो त्रैलोक्यमोहन चक्र में पहले गेट से ही, वो भूपुर के गेट पे ये सिद्धियां रहती हैं, समझ लो भूपुर के गेट पे सिद्धियां रहती हैं। तो पहले लाइन के अंदर जो सिद्धियां हैं वो यही सिद्धियां हैं, अणिमा से लेकर के प्राप्ति तक। उसके बाद प्राप्ति सिद्धि और उसके बाद कहते हैं सर्वकाम सिद्धि। उसके बाद दूसरी लाइन शुरू हो जाती है। दूसरी लाइन के अंदर जो सिद्धियां आएंगी वो भी वैसे ही पूर्व से लेकर के राइट में चलना, फिर ऊपर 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 जाकर के उन सिद्धियों को नमस्कार करते हैं। अच्छा, पूर्व कैसा होता है sri chakra का? जब आप sri chakra रखोगे ना तो ट्रायंगल होता है, तो ट्रायंगल का जो पॉइंट है वो आपकी तरफ होना चाहिए। वो पॉइंट जब आपकी तरफ होता है उस पॉइंट को हम लोग ईस्ट मानते हैं, ठीक है ना, पूर्व की दिशा मानते हैं। फिर पूर्व से लेकर के हम चलते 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 गए ऊपर तक और हमने ध्यान किया, तो अगली वाली जो देवियां हैं उनका नाम आएगा। तो कौन कौन है वो देवियां? तो यहाँ पर दिया गया है ब्राह्मी, महेश्वरी, कौमारी, वैष्णवी, वाराही, माहेंद्री, चामुंडे, महालक्ष्मी। ये अष्टमातृकाएं वहां पर आ गई। तो इनकी भी कृपा हम पर हो रही है, ऐसी भावना करनी है ये त्रैलोक्यमोहन चक्र के अंदर। और तीसरा लाइन जो है वो भी उसी चार दरवाजे के यहाँ पर है, भूपुर में, चौकोर से लेकर सर्कल के अंदर। तीसरे लाइन के अंदर जो देवियां आती हैं वो है सर्वसंक्षोभिणी, सर्वविद्रावणी, सर्वाकर्षिणी, सर्ववशंकरी, सर्वोन्मादिनी, सर्वमहांकुशे, सर्वखेचरी, सर्वबीजे, सर्वयोने, सर्वत्रिखंडे। ये सारी की सारी सिद्धियां अणिमा से लेकर के सर्वत्रिखंडे तक ये त्रैलोक्यमोहन चक्र की सिद्धियां हैं। और अभी जो मैंने नाम लिए सर्वसंक्षोभिणी से लेकर के सर्वत्रिखंडे तक, ये सारी मुद्राएं हैं। उनमें से तीन मुद्रा तो मैं आज आपको सिखा दी, सर्वसंक्षोभिणी द्राम, सर्वविद्राविणी द्रीम, ऐसे करूं, सर्वसंक्षोभिणी द्राम, सर्वविद्राविणी द्रीम, सर्वाकर्षिणी क्लीम। एक और मुद्रा है सर्ववशंकरी, उसको ऐसे बंद कर देते हैं, ब्लूम। बस इतनी मुद्रा बता सकती हूँ कि बाकी की मुद्राएं थोड़ी कठिन है, वीडियो में बता करके समझा नहीं पाऊंगी, इसलिए चार मुद्रा आप लोग सीख लो अभी के लिए। ये मुद्रा जो है ये कहाँ पर है? भूपुर के अंदर। और पहले वाले चक्र का नाम क्या है? त्रैलोक्यमोहन चक्र। त्रैलोक्यमोहन चक्र के अंदर कितनी लाइनें हैं, कैसा दिखता है? त्रैलोक्यमोहन चक्र चौकोर दिखता है और अंदर में तीन सर्कल है। इस चौकोर में कितने दरवाजे हैं? चार दरवाजे हैं, चार खुला। और चौकोर में कितने लाइन है? तीन लाइन है। तीनों लाइन में कौन कौन है? पहली लाइन में अणिमा से लेकर के अंत में अणिमा, लघिमा, महिमा इत्यादि सिद्धियां हैं। दूसरी लाइन में आठ मातृकाएं हैं, ब्राह्मी, माहेश्वरी, कौमारी इत्यादि। और तीसरी लाइन में क्या है? सारी की सारी मुद्रा शक्तियां, दस मुद्रा शक्तियां हैं। इस प्रकार से त्रैलोक्यमोहन चक्र में टोटल अट्ठाईस शक्तियां हैं। त्रैलोक्यमोहन चक्र की अट्ठाईस शक्तियां। तो आज हम लोग यहीं पर रुकते हैं, अगले वीडियो में जो बाकी की बातें हैं वो सीखेंगे। हाँ, एक बात और, ये जो अट्ठाईस शक्तियां हैं ना, इन्हीं को कहते हैं प्रकट योगिनी। और इस त्रैलोक्यमोहन चक्र की जो प्रकट योगिनी, ये सारी की सारी अट्ठाईस जो है वो प्रकट योगिनी कही जाती हैं। और उनकी देवी होती है, उनकी हेड, उसका नाम है त्रिपुरा। ठीक, कितनी बात याद रखोगे? पहला चक्र त्रैलोक्यमोहन, चौकोर, तीन लाइनें, तीन अट्ठाईस शक्तियां। इन शक्तियों का क्या नाम है? प्रकट योगिनी। और उनकी हेड कौन है? त्रिपुरा। क्लास समाप्त। अब यहाँ रुकते हैं और अगली बार हम मिलेंगे द्वितीय आवरण के साथ। तब तक के लिए जय माँ, जय गुरुदेव।